धर्म और संविधान किसी को भी जो है पूर्णतः स्वतंत्रता नहीं देता है अभिव्यक्ति की। There is no freedom is absolute freedom. तो कोई भी फ्रीडम ये पूर्णतः फ्रीडम नहीं है, ये हमने समझना चाहिए और हम वामपंथियों को हमने ये बताना भी चाहिए। एक समय ऐसा था कि दूरदर्शन पर एक कोई शब्द भी गलत प्रयोग हो जाए तो उसकी दिन भर कुछ दिन तक चर्चा चलती थी, और आज खुल्लम खुल्ला झूठी न्यूज़ चलाई जाती है। आपने देखा होगा। आपको मैं बताना चाहूंगा कि आज की पत्रकारिता में और राजनीति में भी किसी भी प्रकार का क्वालिफिकेशन तय ही नहीं है। जो भी कुछ उठता है तो वो बोलता है मैं सिटीजन पत्रकार हूं, सिटीजन जर्नलिज्म का सब नाम लेके काम कर रहे हैं। ये सिटीजन जर्नलिज्म कभी भी खुद पर लागू नहीं होती है, ये समझ लीजिए, ये दूसरों को दिखाने के लिए होती है। मुझे बताइए, कोई सिटीजन डॉक्टर होता है क्या? मीडिया है, पत्रकारिता है, तो आपको क्वालिफिकेशन होना चाहिए। क्या दिखाना है, उसका परिणाम क्या होने वाला है, इसकी जिम्मेदारी किसने तो उठानी चाहिए। हमारे यहाँ राज्य की सुरक्षा को महत्वपूर्ण माना गया है। राज्य की सुरक्षा यदि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से बाधित होती है तो भारतीय संविधान उसको स्वतंत्रता नहीं कहता है। आज हम देखते हैं कि भारत तेरे टुकड़े होंगे, ये घोषणा चलती है, क्या ये भारत की स्वतंत्रता को बाधित नहीं करती है? भारत की सुरक्षा को बाधित नहीं करती है? तो हमने इस विषय पर आवाज उठाने की आवश्यकता है कि ये आर्टिकल 19 का वायलेशन है, ये अभिव्यक्ति की आज़ादी नहीं है। इसीलिए जो वामपंथियों के द्वारा एजेंडा बेस्ड प्रोपोगंडा किया जा रहा है, उससे हमें सतर्क होने की आवश्यकता है। अभिव्यक्ति की आज़ादी खुली छूट नहीं देती है। इसीलिए जब अभिव्यक्ति की आज़ादी के विषय में जो लोग चर्चा करेंगे तो हमें उसके विषय में सजग होना पड़ेगा। हमने उनके गलत, अनैतिक, दुराचारी विषयों पर हमने उसको प्रश्न पूछने पड़ेंगे और उसी के साथ साथ आर्टिकल 19 का वायलेशन हो रहा है, इसलिए हमने पुलिस में कंप्लेंट भी दर्ज करने पड़ेंगे।